तीमु थी उसके नाम पॉलुस प्रेरित की पहली पत्री अध्याए एक पॉलुस की ओर से जो हमारे उद्धार करता परमेश्वर और हमारी आशा के आधार मसीह यीशु की आग्या से मसीह यीशु का प्रेरित है तीमू थी उसके नाम जो विश्वास में मेरा सच्चा पुत्र है पिता परमेश्वर और हमारे प्रभू मसीही इशु से तुझे अनुग्रह और तया और शान्ती मिलती रहे जैसा मैंने मकी दुनिया को जाते समय तुझे समझाया था कि इफिसुस में रहकर कितनों को आग्या थे कि और प्रकार की शिक्षा ना थे और उन ऐसी कहानियों और अनंत वंशावलियों पर मन ना लगाएं जिनसे विवाध होते हैं और परमेश्वर के उस प्रभंध के अनुसार नहीं जो विश्वास से संबंध रखता है वैसे ही फिर भी कहता हूं आग्या का सारांश ये है कि शुद्ध मन और अच्छे विवेक और कपट रहित विश्वास से प्रेमुत पन हो इनको छोड़ कर कितने लोग फिर कर बखवा की और भटक गए हैं वैवेवस्था पक तो होना चाहते हैं पर जो बाते कहते और जिनको द्रड़ता से बोलते हैं उनको समझते भी नहीं पर हम जानते हैं कि यदि कोई वैवस्था को वैवस्था की रीती पर काम में लाए तो वो भली है ये चानकर कि वैवस्था धर्मी जन के लिए नहीं पर अधर्मियों निरंकुषों भक्तिहीनों पापियों अपवित्रों और अशुद्धों माअबाब के खात करने वालों हद्यारों व्यभिचारियों पुरुष्गामियों मनुष्य के बेचने वालों छूठों और छूठी शपत खाने वालों और इनको छोड़ खरे उप्देश के सब विरोधियों के लिए ठहराई गई है यही परमधन्य परमेश्वर की महिमा के उस सूसमाचार के अनुसार है जो मुझे सौपा गया है मैं अपने प्रभू मसीही इशु का जिसने मुझे सामर्थ दी है धन्यवाद करता हूँ कि उसने मुझे विश्वास योग के समझ कर अपनी सेवा के लिए ठहराया मैं तो पहले निंदा करने वाला और सताने वाला और अंधेर करने वाला था तो भी मुझ पर दया हुई क्योंकि मैंने विश्वास की दशामे बिंच समझे बूझे ये काम किये थे हमारे प्रभू का अनुग्रह उस विश्वास और प्रेम के साथ जो मसीही येश्व में है बहुता यत से हुआ ये बात सच और हर प्रकार से मानने के योग्य है कि मसीही येश्व पापियों का उद्धार करने के लिए जगत में आया है जिन में सबसे बड़ा मैं मुझ पर इसलिय दाया हुई कि मुझ सबसे बड़े पापी में येश्व मसीही अपनी पूरी सहनशीलता दिखाए कि जो लोग उस पर अनंत जीवन के लिए विश्वास करेंगे उनके लिए मैं एक आधर्षपर अब सनातन राजा अर्थात अविनाशी अंदेखे अत्वैत परमेश्वर का आधर और महिमार युगान युग होती रहे आमी हे पत्र तीमूथियुस उन भविश्य ध्वानियों के अनुसार जो पहले तेरे विशे में की गई थी मैं ये आज्या सौपता हूँ कि तू उनके अनुसार अच्छी लड़ाई नड़ता रहे और तू विश्वास और उस अच्छे विवेक को धामे रहे जिसे दूर करने के कारण कितनों का विश्वास रूपी जहास टूप कया उन्ही में से खुमिनयुस और सिकंदर हैं जिन्हें मैंने शैतान को सौत दिया कि वे निंदा करना ना सीखें अध्याय दो अब मैं सबसे पहले ये आदेश देता हूँ कि विनिती और प्रार्थना और निवेतन और धन्यवाद सब मनुश्यों के लिए किये जाएं राजाओं और सब उचे पदवालों के निम्मेत इसलिये कि हम विश्राम और चैन के साथ सारी भक्ति और गंभीरता से चीवन बिताएं ये हमारे उधार करता परमेश्वर को अच्छा लगता और भाता भी है वो ये चाहता है कि सब मनुश्यों का उधार हो और वे सत्य को भनी भाती पहचान ले क्योंकि परमेश्वर एक ही है और परमेश्वर और मनुश्यों के बीच में भी एक ही बिचवई है अर्थात मसीह जिसने अपने आंको सब के छुटकारे के दाम में दे दिया ताके उसकी गवाही ठीक समयों पर दी जाए मैं सच कहता हूँ जूट नहीं बोलता कि मैं इसी उद्देश्य से प्रचारक और प्रेरित और अन्य जातियों के लिए विश्वास और सत्य का उपदेशक ठहराया गया सो मैं चाहता हूँ के हर जगह पुरुष बिना क्रोध और विवाद के पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करें वैसे ही स्त्रियां भी संकोच और सैयम के साथ सुहावने वस्त्रों से अपने आप को सवारें नके बाल गूथने और सोने और मोतियों और बहुमोल कपड़ों से पर भले कामों से क्योंके परमेश्वर की भक्ति ग्रहन करने वाली स्त्रियों को यही उचित भी है स्त्री को चुप चाप पूरी आधीनिता से सीखना चाहिए मैं कहता हूँ कि स्त्री ना उप्तेश करे और ना पुरुष पर आग्या चलाए परन्तु छुप चाप रहे क्योंकि आदम पहले उसके बाद हववा वनाई कई आदम बहकाया ना गया पर स्त्री बहकाने में आकर अपराधिनी हुई तो भी बच्चे जनने के द्वारा उध्थार पाएगी यदि वे सैयम सहित विश्वास प्रेम और पवित्रता में स्थिर रहे अध्यायती ये बाद सकते है कि जो अध्यक्ष होना चाहता है तो वो भले कान की इच्छा करता है सोचाहिए कि अध्यक्ष निर्दोश और एक ही पतनी का पती सैयमी सुशील सब भे पहुनाई करने वाला और सिखाने में निपण हो प्यक्कण या मारपीट करने वाला ना हो वरन कोमल हो और ना जगडालू और ना लोभी हो अपने घर का अच्छा प्रबंद करता हो और लड़के बालों की सारी गंभीरता से आधीन रखता हो जब कोई अपने घर ही का प्रबंद करना ना जानता हो तो परमेश्वर की कलीसिया की रखवाली क्यों कर करेगा फिर ये की नया चेला ना हो ऐसा ना हो की अभीमान करके शैतान का सा दंड़ पाए और बाहर वालों में भी उसका सुनाम हो ऐसा ना हो के निंद थोकर शैतान के फंदे में फस जाए वैसे ही सेवकों को भी गंभीर होना चाहिए दो रंगी प्यक्कड और नीच कमाई के लो भी ना हो पर विश्वास के भेद को शुध विवेग से सुरक्षित रखे और ये भी पहले परखे जाए यदि वे निर्दोष निकले तो सेवक का काम करें इसी प्रकार से स्त्रियो को भी गंभीर होना चाहिए दोश लगाने वानी नाम पर सचेत और सब बातों में विश्वास योक्यों सेवक एक ही पतनी के पती हों और लड़के बालू और अपने घरों का अच्छा प्रबंद करना जानते हों क्योंकि जो सेवक का काम अच्छी तरह से कर सकते हैं वे प्रब्द करते हैं मैं तेरे पास जल्द आने की आशा रखने पर भी ये बातें तुझे इस लिए लिखता हूं कि यदि मेरे आने में देर हो तो तू जान ले कि परमेश्वर का घर जो जीवित परमेश्वर की कलिसिया है और जो सक्त्य का खंबा और नेव है उसमें कैसा बरताओ करना चाहिए इसमें संदेह नहीं कि भक्ति का भेद गंभीर है अर्थात वो जो शरीर में प्रगट हुआ आत्मा में धर्मी ठेहरा स्वर्गदूतों को दिखाई दिया अन्य जातियों में उसका प्रचार हुआ चगत में उस पर विश्वास किया गया और महिमा मे उपर उठाया गया अध्याचार परन्तु आत्मा स्पष्टता से कहता है कि आने वाले समयों में कितने लोग भर्माने वाली आत्माओं और दुष्टात्माओं की शिक्षाओं पर्मन लगाकर विश्वास से बहक जाएंगे ये उन जूठे मनुश्यों के कबट के कारण होगा जिनका विवेक मानों जलते हुए लोहे से दागा गया हो जो ब्याह करने से रोकेंगे और भोजन की उस वस्तुओं से परे रहने की आक्या देंगे जिन्हें पर्मेश्वर ने इसलिए सुजा कि विश्वासी और सत्य के पहिचानने वाले उन्हें धन्यवाद के साथ खाएं क्योंकि पर्मेश्वर की स्रजी हुई हर एक वस्तु अच्छी है, और कोई वस्तु अस्विकार करने योगे नहीं, पर ये कि धन्यवाद के साथ खाई जाए, क्योंकि पर्मेश्वर के वचन और प्रार्थना के द्वारा शुद्ध हो जाती है। यदि तुम भाईयों को इन बातों की सुधी दिलाता रहेगा, तो मसीही इशुप का अच्छा सेवक तहरेगा, और विश्वास और उस अच्छे उपदेश की बातों से, जो तुम मानता आया है, तेरा पालन पोशन होता रहेगा। परशुद्ध और बूर्यों कीसी कहानियों से अलग रहें, और भक्ति के लिए अपना साधन कर, देह की साधना से कम लाब होता है, और भक्ति सब बातों के लिए लाबधायक है, क्योंकि इस समय के और आने वाले जीवन की भी प्रतिग्या इसी के लिए है। और ये बात सच और हर प्रकार से मानने के योग है। हम परिश्रम और यत्म इसी लिए करते हैं, कि हमारी आशा उस जीवते परमेश्वर पर है, जो सब मनुश्यों का और निज करके विश्वासियों का उद्धार करता है। इन बातों की आग्या कर और सिखाता रहे, कोई तेरी जवानी को तुछ ना समझने पाए। परवचन और चार्चलन और प्रेम और विश्वास। और पवित्रता में विश्वासियों के लिए आदर्श बंजा। जब तक मैं ना आऊँ तब तक पढ़ने और उपदेश और सिखाने में लॉलीन रहे। उस वरदान से जो तुछ में है और भविश्य द्वानी के द्वारा प्राचीनों के हाथ रखते समय तुझे मिला था। निश्चिंत मत रहे। उन बातों को सोचता रहे और उन्ही में अपना ध्यान लगाए रहे। ताकि तेरी उन्नति सब पर प्रगठ हो। अपनी और अपने उपदेश की चौगसी रख। इन बातों पर श्थिर रहे। क्योंकि यदि ऐसा करता रहेगा तो तुझ अपने और अपने सुनने वालों के लिए भी उत्थार का कारण होगा। अध्याए पांच किसी बूढ़े को ना डांट पर उसे पिता जानकर समझा दे। और चवानों को भाई जानकर बूढ़ी स्त्रियों को माता जानकर और चवान स्त्रियों को पूरी पवित्रता से बहन जानकर समझा दे। उन विद्वाओं का जो सचमुच विद्वा हैं आदर कर और यदि किसी विद्वा के लड़के बाले या नाती पोते हों तो वे पहले अपने ही घराने के साथ भक्ती का बरताव करना और अपने माता पिता आदी को उनका हक देना सीखें क्योंकि ये परमेश्वर को भाता है जो सचमुच विद्वा है और उसका कोई नहीं वो परमेश्वर पराशा रखती है और रात दिन विनदी और प्रार्थना में लॉनी भीरती है पर जो भोग विलास में पड़ गई वो जीते जी मर गई है इन बातों की भी आग्या दिया कर दाकिवे निर्दोशन पर यदी कोई अपनों की और निज करके अपने घराने की चिंता ना करे तो वो विश्वास से मुकट गया है ऑर अव विश्वासी से भी बुरा बन गया है उसी विद्वा का नाम लिखा जाये जो साट वर्ष से कम की ना हो और एक ही पती की पत्नी रही हो, और भले काम में सुनाम रही हो, जिसने बच्चों का पालन बोशन किया हो, पाहुनों की सेवा की हो, पवित्र लोगों के पाउं दोए हो, दुख्यों की सहायता की हो, और हर एक भले काम में मन लगाया। पर जवान विद्वाओं के नाम ना लिखना क्योंकि जब वे मसीही का विरोध करके सुखविलास में पढ़ जाती हैं तो ब्याह करना चाहती हैं और दोशी ठहरती हैं क्योंकि उन्होंने अपने पहले विश्वास को छोड़ दिया हैं और इसके साथ ही साथ वे घर घर फिरकर आलसी होना सीखती हैं और केवल आलसी नहीं पर बक बक करती रहती और औरों के काम में हाथ भी डालती हैं और अनुचित बाते बोलती हैं इसलिए मैं ये चाहता हूं कि जवान विद्वाएं ब्याह करें और बच्चे चनें और घरबार संभालें और किसी विरोधी को बदनाम करने का आवसर ना दें क्योंकि कई एक तो बहक कर शैतान के पीछे हो चुकी हैं यदि किसी विश्वासिनी के यहां विद्वाएं हो तो वहीं उनकी साहता करें कि कलीसिया परभार ना हो ताकि वो उनकी साहता कर सकें जो सच मुझ विद्वाएं हैं जो प्राचीन अच्छा प्रबंद करते हैं विशेश करके वो जो वचल सुनाने और सिखाने में परिश्रम करते हैं, दो गुने आदर के योग्य समझे जाएं, क्योंकि पवित्र शास्त्र कहता है, दावने वाले बैल कमू ना बाहना, क्योंकि मजदूर अपनी मजदूरी का हगदार है। कोई दोश किसी प्राचीन पर लगाया चाएं, तो बिना दो या तीन गवाहों के उसको ना सुन, पाप करने वालों को सब के सामने समझा दे, ताकि और लोग भी डरें। परमेश्वर और मसीह यिशू, और चुने हुए स्वर्गदूतों को उपस्थे जान कर। मैं तुझे चिताओनी देता हूँ, कि तु मन खोल कर इन बातों को माना कर, और कोई काम पक्षपाच से ना कर, किसी पर शीग्र हाथ ना रखना, और दूसरों के पापों में भागी ना होना, अपने आपको पवित्र बनाए रख, हविश में केवल जल ही का पीने वाला ना रहे, पर अपने पेट के और अपने बार बार बीमार होने के कारण, थोड़ा थोड़ा दाख रस भी काम में लाया कर, कितने मरश्यों के पाप प्रगट हो जाते हैं, और न्याय के लिए पहले से पहुच जाते हैं, पर कितनों के पीछे से आते हैं, वैसे ही कितने भले काम भी प्रगट होते हैं, और जो ऐसे नहीं होते, वे भी छिप नहीं सकते, अध्याय छे इन बातों का उपदेश किया कर और समझाता रहे। और उन मनुष्यों में व्यर्थ रगड़े छगड़े उत्पन होते हैं जिनकी बुद्धी विगड़ गई हैं। और वे सत्य से विहीन हो गए हैं। जो समझते हैं कि भक्ती कमाई का द्वार में पर संतोष सहित भक्ती बड़ी कमाई हैं। क्योंकि ना हम चगड़ में कुछ लाए हैं और ना कुछ ले जा सकते हैं। और यदि हमारे पास खाने और पहनने को हो तो इन ही पर संतोष करना चाहिए। पर जो धनी होना चाहते हैं वे ऐसी परिक्षा और फंदे और बहुत थेरे व्यर्थ और हानी कारक लालसाओं में फसते हैं जो मनुश्यों को विगाड़ देती हैं और विनाश के समुद्र में डुबा देती हैं। क्योंकि रुपए का लोब सब प्रकार की बुराईउं की जड़ है। जिसे प्रात करने का प्रयत्म करते हुए कितनों ने विश्वास से भटक कर अपने आपको नाना प्रकार के दुखुं से चन्नी बना लिया है। परहे परमेश्वन के चन्न तु इन बातों से भाग। और धर्म भक्ति, विश्वास, प्रेव, धीरज और नम्रता का पीछा कर विश्वास की अच्छी कुष्टी लड़ और उस सनंत जीवन को धर ले जिसके लिए तू गुलाया गया। और बहुत गवाहूं के सामने अच्छा अंगिकार किया था। मैं तुझे परमेश्वर को जो सब को जीवित रखता है और मसी इश्व को गवाह करके जिसने पुंतियुस पिलातुस के सामने अच्छा अंगिकार किया या क्या देता हूं। कि तू हमारे प्रभू येश्व मसी के प्रकट्ठोने तक हिसाक्या को निश्कलन को निर्दोश रखू। जिसे वो ठीक समयों में दिखाई करा। जो परमधन्य और अध्वयत अधिपती और राजाओं का राजा और प्रभू का प्रभू है। और अमर्ता केवल उसी की है। वो अगम्य जियोधी में रहता है। ना उसे किसी मनुष्य में देखा और ना कभी देख सकता है। उसकी प्रतिष्ठा और राच्य युगान युग रहेगा। आमीन। इस संसार के धनवानों को आग्या दे। कि वे अभी मानी ना हूं और चंचन धन पर आशाना रखे। परंतु परमेश्वर पर जो हमारे सुक के लिए सब कुछ बहुतायत से देता है। वे भलाई करे। और भले कामों में धनी बने। और उधार और सहयता देने में तत पर हूं। वे आगे के लिए एक अच्छी नेव डाल रखे कि सत्य जीवन को वश्व में कर ले। हे ती मूधियूस इस धाती की रखवाली कर। और जिस ग्यान को ग्यान कहना ही पूल है। उसके अशुत अखवात और विरोध की बातों से परे रहे। कितने इस ग्यान कांगिकार करके विश्वास से भटक गए हैं। तुम पर अनुग्रह होता रहे। झाल कितने की पुम झाल आपगह झाल झाल